नमस्कार दोस्तों, Pawan Wagh Academy में आपका स्वागत है। दोस्तों, कल कुछ ऐसी घटनाएं हुई जो आपसे शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब कहीं पर तो कॉपी चल रही है, कहीं पर कोई गुब्बारे फेंक रहा है और कहीं तो मतलब सीबीएसई का पेपर ही दे दिया स्टेट बोर्ड के बच्चों को। तीन घटनाएं ऐसी हुई है मतलब जिससे लग रहा है कि इन पर कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले भी आ, हमारे शिक्षा विभाग की ओर से जो है स्पेशली मतलब हर सेंटर पर पुलिस होती है, अभी भी है, लेकिन पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है। सबसे पहली जो घटना है वो संभाजी नगर की घटना है, छत्रपति संभाजी नगर, जहाँ पर दसवीं के जो बच्चे पेपर दे रहे थे उनके पेपर पर बच्चों ने कुछ रंगीन पानी से भरा हुआ गुब्बारे फेंकना शुरू कर दिए। इससे हुआ यह कि कुछ बच्चों के पेपर ही ख़राब हो गए। अब उसके लिए सेंटर ने क्या किया कि उन बच्चों के पेपर पर बच्चों की सिग्नेचर लेकर वो पेपर स्पेशली जो है कस्टडी में जमा किए हैं और उस पर एक नोट भी लगा के रखा है कि ये पेपर ऐसी ऐसी घटना के कारण ऐसे ख़राब हुए हैं। लेकिन बोर्ड ने यहाँ पर ये क्लियर कर दिया है कि इन बच्चों के पेपर चेक किए जाएंगे, बच्चों ने जो लिखा है उसका नुकसान नहीं होगा, इस बात का ध्यान रखा जाएगा। लेकिन कमाल की बात है कि कोई पेपर पर मतलब कैसे क्लास तक पहुंच सकता है। सौ मीटर तक के तो आ, आपको एंट्री ही नहीं होती है परीक्षा परिसर के, लेकिन इस तरह से अगर हो रहा है तो ये कहीं ना कहीं गलत है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर पैटर्न में आप देख सकते हैं कि कॉपी जो है दसवीं के बच्चों को कॉपी पहुंचाई जा रही है। ये दोनों तीनों जो news है मैं आपको जी चौबीस तास के सौजन्य से दे रहा हूँ। और यहाँ देख सकते हैं आप, ये नीचे बंदा खड़ा है, यहाँ पर ये बंदा यहाँ पर खड़ा है और ये यहाँ पर ऊपर कॉपी फेंक के दे रहा है। मतलब अभी इस तरह से भी होने लगा है। अभी अगर देखा जाए तो इस तरह के इसके लिए लास्ट ईयर भी एक कॉपी से मतलब लास्ट ईयर तो एक वीडियो वायरल हुआ था कि सेंटर में से एक बच्चे ने रिकॉर्ड कर लिया था, तो वैसा इस साल नहीं हुआ। लेकिन ये जो हो रहा है ये भी गलत है, इसको रोका जाना चाहिए। और एक सबसे आगे की इम्पोर्टेंट जो घटना है जो कि धारावी की है, धा, धा, धारावी क्या है, that is Dharashiv की, सॉरी, जो कि धाराशिव की घटना है, जहाँ पर हमारे जो टेंथ के स्टेट बोर्ड के जो टेंथ के बच्चे थे उनको जो है सीबीएसई का पेपर दे दिया। अब इन बच्चों ने वहाँ पर जो टीचर्स अवेलेबल थे उनको कहा कि सर ये पेपर हमारा नहीं है, लेकिन कोई सुनने को तैयार हो तो बात है। पेपर पूरा करवा लिया गया, पूरे पेरेंट्स और पूरे बच्चे परेशान हैं। इस तरह की घटनाएं मुझे ये समझ में नहीं आता कि वहाँ पेपर पहुँचा कैसे और ये किसकी गलती है, ये कैसे ऐसा हो सकता है कि स्टेट बोर्ड के बच्चों को सीबीएसई का पेपर कैसे पहुँच गया। मतलब ये इसमें कहा जा सकता है कि दोनों डिपार्टमेंट, चाहे सीबीएसई वालों को भी ये देखना चाहिए था कि ये पेपर यहाँ तक कैसे आ गया, और स्टेट बोर्ड वालों को भी देखना चाहिए था पैकिंग में कोई चेंज तो हो गई होगा ना, लेकिन ये कैसे हो गया। इसके लिए बोर्ड ने ज़रूर कोई मतलब इसके लिए एक्शन लेना चाहिए। अगर कोई भी बोर्ड का बंदा इस चीज़ को, इस वीडियो को देख रहा है, और I think जो जी टीवी के सौजन्य से मैं news दे रहा हूँ, जी टीवी का भी वीडियो ऑलरेडी आ ही चुका है, तो वो ज़रूर इसके ऊपर कोई ना कोई निर्णय लेंगे। तो धाराशिव के जो बच्चे हैं उनको मैं ये बताना चाहूँगा कि चिंता ना करें, इसके ऊपर जल्दी से ही कोई निर्णय आ जाएगा। बाकी आप अपनी पढ़ाई पे लगे रहें। आप सबको आने वाले पेपर्स के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आपको धुलिवंदन की भी बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you very much. इस तरह के अपडेट्स मैं आपको देते रहूँगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और अच्छे से पढ़ाई करते रहो भैया, रिजल्ट अच्छा लाना है। और मैथ्स के पेपर के पहले मैं लाइव आने वाला हूँ, चिंता मत करो। Thank you very much, bye bye, take care, have a nice day.